Hello dear student, good morning. Myself Hitesh Trivedi. आज का हमारा टॉपिक रहेगा वर्ण विचार में अयोगवाह। इसके पूर्व हमने वर्ण विचार में ही हमने स्वर और व्यंजनों की जानकारी प्राप्त की थी। आज का हमारा टॉपिक रहेगा अयोगवाह। आज हम वर्ण विचार के अगले टॉपिक अयोगवाह के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले तो अयोगवाह क्या होते हैं, इसकी हम जानकारी लेते हैं। अयोगवाह वे वर्ण होते हैं जिनकी गणना ना तो स्वरों में होती है ना ही व्यंजनों में। अर्थात यह वर्ण में इनका स्थान कहाँ होगा? स्वरों के बाद और व्यंजनों से पहले होता है। अब हम अयोगवाह के भेद अर्थात अयोगवाह के प्रकार कितने होते हैं, तो अयोगवाह के तीन प्रकार होते हैं। पहला अनुस्वार, दूसरा अनुनासिक और तीसरा होता है विसर्ग। अयोगवाह में पहला प्रकार है अनुस्वार। अनुस्वार का प्रयोग बिंदु के रूप में किया जाता है, जिसका उच्चारण नाक की सहायता से किया जाता है। जैसे आपके सामने स्क्रीन में कुछ शब्द दे रखे हैं, अंक, हंस, दंग, बंदर, डंडा, गंदा, पतंग, खंभा, लंबा इत्यादि। इसके साथ भी हम अन्य उदाहरण भी जोड़ सकते हैं, जैसे गंगा, कंगा, पंथ, कंगन इत्यादि भी हम उदाहरण इसमें जोड़ सकते हैं। अयोगवाह का दूसरा प्रकार है अनुनासिक, अर्थात जो चंद्रबिंदी होती है उसे हम अनुनासिक कहते हैं। अर्थात इसका उच्चारण नाक तथा मुंह की सहायता से किया जाता है। जैसे आपके सामने कुछ शब्द दे रखे हैं, कुछ उदाहरण दे रखे हैं, जैसे गांव, आंख, चांद, कांच, हंसना, हंसना, मांग, बांसुरी, कांटा, यहाँ, वहाँ, कहाँ इत्यादि।
अयोगवाह का तीसरा प्रकार है विसर्ग। विसर्ग का चिन्ह आपके सामने स्क्रीन में दिख रहा है, जो दो बिंदु दिख रहे हैं, दो डॉट डॉट दिख रहे हैं, लगाने पर शब्द के अंत में ह की ध्वनि आती है। जैसे किसी शब्द के आगे आप ये दो बिंदु लगाते हैं तो वहाँ पर आपको ह की ध्वनि आएगी। जैसे उदाहरण के लिए नमः, प्रातः, अतः, शनैः, पुनः इत्यादि जो शब्द हैं जिनके पीछे हम विसर्ग का चिन्ह लगाएं तो हमें ह की ध्वनि सुनाई देगी। इस प्रकार से हमने अयोगवाह के तीनों प्रकारों की जानकारी प्राप्त की। हेलो स्टूडेंट, आज का आपका होमवर्क है जो निम्न प्रश्न दे रखे हैं, इसे आपको अपने वर्कबुक में कंप्लीट करके फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आपको उसकी इमेज सेंड करनी है। और साथ ही पेरेंट्स से भी निवेदन है कि वो अपने बच्चों की सहायता करें। नमस्ते।